देखो बच्चों, आज पढ़ने वाले हैं equilibrium इन Rigid Body. ये उसी की सेकंड वीडियो है, system of particle and rotation motion 11th class physics का। इसमें हम क्या पढ़ते हैं, कोई भी Rigid Body, कोई भी सॉलिड बॉडी अगर वो equilibrium में है तो equilibrium होने के लिए उसको क्या कंडीशन होनी पड़ेगी। दो कंडीशन होती है। पहली, उस पर लगने वाला फोर्स जो है, सारा फोर्स जितना भी उस पर लग रहा है वो जीरो होना चाहिए, तभी तो वो एक जगह स्टेबल रह पाएगी। अगर यूनिफॉर्म वेलोसिटी में है तो यूनिफॉर्म में रहेगी, अगर रेस्ट में है तो रेस्ट में रहेगी। मतलब तीनों ही डायरेक्शन में लगने वाला फोर्स एक्स की सारी डायरेक्शन में जीरो होना चाहिए। मतलब जितना लेफ्ट से फोर्स लग रहा है उतना ही राइट से लगना चाहिए, या जितना ऊपर से फोर्स लग रहा है उतना ही नीचे से लगना चाहिए, या जेड डायरेक्शन में लगना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए समझो, मान लेते हैं कि ये एक बॉक्स है और ये एक सरफेस पे रखा हुआ है। सरफेस कह सकते हो या कोई मेज कह सकते हो, ठीक है। ये एक उस पर रखा हुआ है। अब क्या होता है कि इसका वेट कहाँ पे लगेगा, नीचे की तरफ। इसका जो वेट है वो नीचे की तरफ लगेगा। अच्छा, यहां से जो रिएक्शन जा रही है ये मान लेते हैं आर वन और आर टू, और ये हो गया वेट। अगर ये स्टेबल है, रेस्ट में है, तो इसका मतलब जो वेट है वो बैलेंस हो रहा है इन दोनों से। मतलब अगर हम यहाँ पे जो वर्टिकल फोर्स है उसको कैलकुलेट करें, सिग्मा वाई लिखे, तो मान लेते हैं इस फोर्स को पॉजिटिव ले लेते हैं और इन दोनों को negative, R one plus R two. अगर ये रेस्ट में है मतलब कि नेट फोर्स इस पर कितना लग रहा है, जीरो, तो वेट जो बैलेंस हो रहा है वो हो रहा है रिएक्शन से R one plus R two से, ठीक। दूसरी बात, मान लेते हैं एक गाड़ी है और वो जा रही है एक, ठीक है, और उसकी जो स्पीड है वो यूनिफॉर्म है, वो स्पीड इसकी चेंज नहीं होती है। तो जो फ्रिक्शनल फोर्स पीछे की तरफ लग रहा है और जो इंजन फोर्स आगे की तरफ प्रोड्यूस कर रहा है, मतलब राइट की तरफ फोर्स कितना है एफ और लेफ्ट की तरफ माइनस एफ, तो अगर F minus F equal to zero है तो मतलब नेट फोर्स कितना है इसके ऊपर, जीरो। और नेट फोर्स जीरो होने का मतलब है ये बॉडी अपनी पुरानी पोजीशन में रहेगी, जो न्यूटन का हमको फर्स्ट लॉ बताता है। तो अगर लगने वाला वर्टिकल सारा फोर्स जीरो है, हॉरिजॉन्टल जीरो है या जेड डायरेक्शन में जीरो है, तो बॉडी equilibrium में रहती है। नेट फोर्स जीरो होने का मतलब क्या है, नेट फोर्स क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। अगर ये जीरो है इसका मतलब एक्सेलरेशन जीरो है। एक्सेलरेशन जीरो होने का मतलब क्या है, dv divide by D T zero है, मतलब कि v या तो जीरो है या इसकी वैल्यू जो है कांस्टेंट है, ठीक है। इस केस में वेलोसिटी जीरो है और इस केस में यूनिफॉर्म है, इसीलिए इन दोनों ही केस में एक्सेलरेशन कितना है, जीरो। एक्सेलरेशन जीरो तो लगने वाला net force zero, net force zero है तो ये बॉडी equilibrium में है। अब देखो बच्चों, एक और फॉर्मूला होता है, फोर्स का फॉर्मूला होता है Minus d U divide by d R. U यहाँ पे क्या है, ये पोटेंशियल एनर्जी है, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी आर के रेस्पेक्ट में कैसे कम होती है, वो फोर्स के इक्वल होती है, ठीक है। कैसे, वो मैं अभी बताता हूँ। देखो बच्चों, एक यहाँ पे ऑब्जेक्ट है जो आर डिस्टेंस पे रखा हुआ है, इसकी पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पे यू है। अब इसको ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे की तरफ खींच रहा है, तो ये फोर्स क्या करेगा, इसकी पोटेंशियल एनर्जी को कम करेगा, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट नीचे की तरफ आएगा तो पोटेंशियल एनर्जी कम होना शुरू हो जाएगी, घटना शुरू हो जाएगी, इसलिए मैंने नेगेटिव साइन लिया है। तो जैसे जैसे नीचे की तरफ आएगी, लगने वाला जो फोर्स है वो उसके इक्वल होगी, ठीक है। अब इसकी तीन बातें हैं। पहली, अच्छा, अगर ये लगने वाला फोर्स जो है वो जीरो है, मतलब कि minus d U divide by d R zero. अगर एक ऑब्जेक्ट पे लगने वाला फोर्स, नेट फोर्स जीरो है, इसका मतलब उसकी पोटेंशियल एनर्जी या तो होनी चाहिए जीरो या होनी चाहिए कांस्टेंट, ठीक है। या तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी बदल लेनी चाहिए या जीरो होनी चाहिए। इसके बाद हमारे पास तीन केस आते हैं, तीन equilibrium के केस आते हैं। पहला होता है स्टेबल, पहला होता है स्टेबल equilibrium. इस केस में क्या होता है, मान लेते हैं हमारे पास कुछ इस टाइप की स्ट्रक्चर है, एक हमारे पास कुछ इस टाइप की स्ट्रक्चर है, ठीक है। और मैं एक काम करता हूं, मेरे पास एक छोटा सा ऑब्जेक्ट है, एक बॉल टाइप की, वो मैं यहां से छोड़ता हूं, तो पहले वो यहाँ पे आएगा, फिर वो ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है। पर अल्टीमेटली कुछ टाइम के बाद वो पहले इधर से आएगा, फिर इधर, फिर इधर, करता करता आखिर में वो यहाँ पे आके रुक जाएगा। स्टेबिलिटी कहाँ आएगी इसमें, यहाँ पे, तो यहाँ के वो स्टेबल हो जाएगा, मतलब यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी कितना है यहाँ पे उसकी, जीरो। तो पोटेंशियल एनर्जी जीरो होती है तो इसका मतलब लगने वाला फोर्स भी क्या है इस पॉइंट पे, जीरो। अब यहाँ पे कोई फोर्स नहीं लग रहा है, इसके सारे फोर्स बैलेंस हो गए हैं, तो बॉडी यहाँ पे आके equilibrium में आ गई है, स्टेबल हो गई है। इसी को कहते हैं स्टेबल equilibrium, ठीक है। तो यहाँ जो इसकी एनर्जी है जीरो है, मतलब मिनिमम है। तो कोई भी ऑब्जेक्ट जब उसकी पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होती है तो वो स्टेबल equilibrium में होता है। दूसरे नंबर पे आता है यहाँ पे अनस्टेबल equilibrium, जिसको कहते हैं अनस्टेबल equilibrium. अच्छा, एक कंडीशन समझो, हमारे पास एक पेंडुलम है, ठीक है, और मैंने इस पेंडुलम को यहां तक पकड़ा और इसको यहां से छोड़ दिया, तो ये क्या करेगा, यहां तक जाएगा, ठीक है। और जैसे ही वापस आता है तो मैं इस पे एक बार फिर फोर्स लगाता हूं तो ये फिर वापस जाता है, और इसी तरह ये यहां तक जाता है फिर वापस आता है। अगर मैं इस पर फोर्स ना लगाऊं तो ये वापस जाएगा, फिर इसकी धीरे धीरे मोशन रुकना शुरू हो जाएगी और ये वाली कंडीशन आ जाएगी। पर अगर मैं यहाँ पे इतना ही फोर्स लगाता हूँ कि ये वापस यहाँ पे ही आ जाए, यहाँ पे आते ही मैं फिर से इसको एक झटका देता हूँ, फिर आगे जाएगा, फिर आएगा, तो ये एक तरह से equilibrium में हो गया, अनस्टेबल equilibrium में हो गया ये, ठीक है।
ठीक है। या इस केस में क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी ऑब्जेक्ट की बढ़ती चली जाती है। या हम एक काम करें, जैसे ही वापस आएगा थोड़ा और तेज लगा झटका, थोड़ा और आगे जाएगा, ठीक है, तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी इस केस में बढ़ती है। या तो इतना ही फोर्स लगाओ कि वापस आ जाए, या फिर थोड़ा ज्यादा लगाओगे या और ऊपर तक जाएगा फिर जाएगा। इस केस में इसकी हर बार एनर्जी बढ़ती रहेगी। तीसरे नंबर पे आता है न्यूट्रल equilibrium. तीसरे नंबर पे आता है न्यूट्रल equilibrium. इसमें क्या होता है, मान लेते हैं कि एक ऑब्जेक्ट है और वो एक फ्लोर के ऊपर मूव कर रहा है, ठीक है, पहले यहाँ पे था और फिर वो यहाँ पे आ जाता है। इस केस में क्या होगा, इसकी पोटेंशियल एनर्जी कांस्टेंट रहती है हमेशा। तो पोटेंशियल एनर्जी क्या रहेगी यहाँ पे, कांस्टेंट, क्योंकि ये एक ही हाइट पे मूव कर रहा है, ठीक है। अगर यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, मान लेते हैं अगर ये फ्लोर ही है, तो पोटेंशियल एनर्जी इसकी जीरो ही बनी रहेगी। ये मूव तो कर रहा है आगे की तरफ, पर पोटेंशियल एनर्जी इसकी कांस्टेंट है, ठीक है। या हवा में ही कोई ऑब्जेक्ट जो है किसी हाइट पे बिल्कुल हॉरिजॉन्टली वो मूव कर रहा है, उसकी वर्टिकल हाइट चेंज नहीं हो रही है, तो इसका मतलब उसकी पोटेंशियल एनर्जी तो कांस्टेंट है, मूव वो जरूर कर रहा है, ठीक है। उस टाइप के equilibrium को कहते हैं न्यूट्रल equilibrium. या इसको दूसरे एग्जाम्पल से समझ सकते हो। मान लेते एक टेबल है, ठीक है, यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट रखा है सेम यही, और ये इसी के ऊपर मूव कर रहा है। यहाँ भी पोटेंशियल एनर्जी जो है मान लेते हैं यू है, यहाँ पे भी पोटेंशियल एनर्जी कितना है यू, कांस्टेंट बनी रहेगी क्योंकि इसकी हाइट जो है वो चेंज नहीं हो रही है, और हाइट चेंज नहीं हो रही है तो पोटेंशियल एनर्जी कांस्टेंट है, बस वो हॉरिजॉन्टली मूव कर रहा है। अब आते हैं दूसरी कंडीशन पे, equilibrium होने के लिए सेकंड कंडीशन क्या है। देखो दोस्तों, सेकंड कंडीशन में क्या होता है, इसमें या तो जो angular velocity है वो जीरो है या कांस्टेंट है। इसका मतलब जो एक्सेलरेशन है वो जीरो होगा, एंगुलर एक्सेलरेशन इसका जीरो होना चाहिए। इसका मतलब लगने वाला जो torque है वो जीरो होना चाहिए, मतलब torque जो समेशन ऑफ torque है वो जीरो होना चाहिए। मतलब ऑब्जेक्ट इस लिए इसको हम कहते हैं rotational equilibrium. Rotational equilibrium. देखो इससे पहले वाली कंडीशन में हमने पढ़ा ऑब्जेक्ट की कोई भी डायरेक्शन में पोजीशन चेंज नहीं होनी चाहिए, ना तो एक्स में ना वाई में ना जेड में। रोटेशनल में क्या होता है कि ऑब्जेक्ट को घूमना नहीं चाहिए किसी भी डायरेक्शन में, ठीक है। और ऑब्जेक्ट घूमता किस वजह से, torque की वजह से, मतलब उस पर लगने वाला सारा torque बैलेंस होना चाहिए, तो समेशन ऑफ torque होना चाहिए जीरो। जैसे ये हमारे पास एक इस टाइप की स्ट्रक्चर है, बीच में यहाँ पे बैलेंस है, ये लेंथ हो गई एल वन, ये एल टू, ये फोर्स लगा एफ टू और एफ वन, ओ एफ टू और ये एफ वन। इधर torque लगेगा टी वन मान लेते हैं, और इधर torque लगेगा टी टू। अगर ये ऑब्जेक्ट equilibrium में है, इफ जो सिस्टम है हमारा is in equilibrium. Equilibrium में होने के लिए क्या होगा, जो लगने वाला torque है वो जीरो होना चाहिए। मतलब टी वन कितना है, ये एंटी क्लॉकवाइज है तो उसको नेगेटिव मान सकते हो, एफ वन और इसकी परपेंडिकुलर लेंथ कितना है एल वन, टी टू कितना है एफ टू एल टू, मतलब इन दोनों को ऐड करके जीरो आना चाहिए। तो T one plus T two आना चाहिए हमारा zero, minus F one L one equal to F two L two. तो इसका मतलब ठीक है, मतलब इन दोनों को ऐड भी करोगे तो ये आना चाहिए जीरो, और अगर ये जीरो आ रहा है तो कंडीशन क्या बनेगी, F two L two equal to F one L one. ये कंडीशन होती है रोटेशनल equilibrium की। जो भी torque body पे लगा हुआ, चाहे वो लेफ्ट से लग रहा हो एंटी क्लॉकवाइज या राइट से लग रहा हो क्लॉकवाइज, वो सभी बैलेंस होना चाहिए। ठीक है, तभी होता है हमारा equilibrium, rotational equilibrium. अच्छा देखो एक फॉर्मूला और पढ़ो, torque क्या होता है, चेंज इन angular momentum. अगर torque जीरो है मतलब एल क्या होगा फिर यहाँ पे कांस्टेंट। ठीक है, मतलब सीधी सी बात है, या तो velocity जीरो होगी तो angular momentum जीरो, अगर W यहाँ पे ओमेगा जो है कांस्टेंट होगी angular velocity, तो ये क्या हो जाएगा एल कांस्टेंट। सीधी सी बात है, एल और W ये तो आपस में एक तरह से एसोसिएट टर्म है। अब देखो बच्चों, प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट क्या कहता है, मतलब torque जो है वो किस प्रिंसिपल पे काम करता है। मान लेते हैं कि यहाँ पे एक बैलेंसर है, यहाँ पे F1 है, यहाँ पे F2 force लगा हुआ है, दोनों तरफ से फोर्स लगा है। ये जो लीवर आर्म है या ये जो लेंथ है परपेंडिकुलर D1 है, ये D2 है। ठीक, अब इस फोर्स की वजह से जाएगा इधर की तरफ और ये इस तरफ। अब देखो इसको बैलेंस होने के लिए ना तो इसके अंदर हॉरिजॉन्टल वर्टिकल मूवमेंट होनी चाहिए क्योंकि वर्टिकल फोर्स लग रहे हैं, ना ये रोटेशनल। तो रोटेशनल equilibrium के लिए इसके अंदर लगने वाला सारा torque क्या होना चाहिए, जीरो। और ट्रांसलेशन equilibrium होने के लिए, ट्रांसलेशन equilibrium वो होने के लिए इस पे लगना चाहिए सारा फोर्स जीरो। ठीक, अगर इस ऑब्जेक्ट को या तो नो, ना तो इसको नीचे जाना है ना इसको ऊपर जाना है, अगर ये बैलेंस करता है मतलब इस पे लगने वाला फोर्स जीरो है, ना ही ये रोटेशन में है, तो इस पे लगने वाला torque भी जीरो होगा। अब एक एक करके इसको समझते हैं। अच्छा देखो, पहले इसको देख लेते हैं translational motion को। ऊपर की तरफ फोर्स कितना लग रहा है आर, नीचे की तरफ फोर्स कितना लग रहा है F one plus F two equal to zero, मतलब आर की जो वैल्यू होगी वो होगी F one plus F two. अगर ये कंडीशन फॉलो हो जाती है, जो जितना भी दोनों फोर्स लग रहे हैं वो आर के इक्वल है, इसका मतलब यहाँ पे ट्रांसलेशन equilibrium तो है, ऑब्जेक्ट ना तो ऊपर की आ, वो नीचे की तरफ नहीं जा रहा, ऊपर की तरफ तो खैर जाता नहीं है, नीचे की तरफ नहीं जा रहा, जितना भी हम फोर्स लगा रहे हैं नीचे से जो सरफेस है उतना ही रिएक्शन ऊपर की तरफ लगा रही है। दूसरी बात, इसको घूमना भी नहीं है, ठीक है, किसी तरफ झुकना नहीं है इसको, क्योंकि ये रोटेट हो, हो सकता है। तो इसके लिए क्या करेंगे, अगर ये एंटी क्लॉकवाइज है मतलब कि F one D one plus F two D two, ये होना चाहिए जीरो torque के अकॉर्डिंग। तो इसका मतलब एफ वन डी वन होना चाहिए एफ टू डी टू। अच्छा देखो, इसका काफी जगह यूज है, इस प्रिंसिपल का बहुत जगह यूज है। जितनी भी हमारी हाइड्रोलिक लिफ्ट बनती है, ठीक है, जो भी हमारे लीवर बनते हैं वो इसी बेस पे काम करते हैं, ठीक है। जो जैक वगैरह बनते हैं गाड़ियों या भारी सामान को उठाने के लिए, वो इसी प्रिंसिपल पे काम करते हैं। कैसे, हम अभी देखते हैं। देखो बच्चों, एक सिचुएशन है, एक तरफ लोड रखा हुआ है हंड्रेड न्यूटन का, तो इस पॉइंट से ये जो डिस्टेंस है दस सेंटीमीटर है, ठीक है, ठीक। अब ये वेट क्या करेगा, इसको इस डायरेक्शन में torque लगाएगा, ठीक। अब हम कितना फोर्स लगाए कि जो इसका जो torque लग रहा है उसको हम कैंसिल आउट कर सके, उसी के इक्वल हमको torque लगाना पड़ेगा। मतलब कि टी वन और टी टू बराबर होनी चाहिए, तभी तो ये equilibrium में आएगा, बिल्कुल फ्लैट रहेगा। तो इसका मतलब टी वन इक्वल टू होना चाहिए टी टू, ठीक। मल्टीप्लाई कर देते हैं, हंड्रेड मल्टीप्लाई टेन सेंटीमीटर, तो टेन सेंटीमीटर को टेन डिवाइड बाई हंड्रेड लिखेंगे। एफ मल्टीप्लाई लेंथ कितना है पचास, तो फिफ्टी डिवाइड बाई हंड्रेड, ये कट, पचास जाएगा इधर, तो hundred into ten divide by fifty equal to force. Cut, पाँच से कट करेंगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी। मतलब कि हमको ट्वेंटी न्यूटन फोर्स ही लगाना पड़ेगा इसके torque को बैलेंस करने के लिए, ठीक है। वो अलग बात है यहाँ पे हंड्रेड न्यूटन का फोर्स है, पर हमको लगाना कितना पड़ेगा, सिर्फ बीस बीस न्यूटन। क्यों, हमारे पास एडवांटेज क्या है, क्योंकि ये लेंथ ज़्यादा है। ये लेंथ जितना ज़्यादा होगी उतना ही हमारे लिए एडवांटेज है, पर एक लिमिट के अंदर। ऐसा नहीं हम इसको एक किलोमीटर दूर ले जाए और फिर कहे कि हमें तो फोर्स ही नहीं लगाना पड़ रहा किसी चीज़ को उठाने के लिए। एक मटेरियल की खुद की भी एक लिमिट होती है, कैपेसिटी होती है, ठीक। तो जो लोड हमको उठाना होता है उसको हम क्या कहते हैं, लोड आर्म। इसको क्या, क्या कहेंगे, लोड, हाँ इसको कहेंगे लोड, और इसको इस आर्म को कहेंगे लोड आर्म, ठीक है। इसको क्या कहते हैं हम, एफर्ट अप्लाइड, ठीक है, जो हम अपनी तरफ से फोर्स लगा रहे हैं, और ये होती है एफर्ट आर्म, ठीक है। तो एफर्ट आर्म जितनी ज़्यादा लंबी होगी उतना ज़्यादा हमको कम फोर्स लगाना पड़ेगा उसी प्रपोर्शन में, ठीक, पर एक लिमिट है इसकी भी। अब एक टर्म आती है एम ए। एम ए का मतलब होता है मैकेनिकल एडवांटेज। मैकेनिकल एडवांटेज देखो आपने देखा होगा बड़ी बड़ी गाड़ियों को लीवर से आराम से उठाया जा सकता है, ठीक है। वो इसी प्रिंसिपल पे काम करता है कि जो लीवर आर्म होती है थोड़ी सी लंबी होती है तो कम फोर्स में हम भारी सामान को उठा सकते हैं।
अभी हमारे पास क्या फॉर्मूला था, F one D one F two D two. इसको इधर ले आएंगे तो F one F two D two D one. तो जो हमारा मैकेनिकल एडवांटेज होता है वो यही होता है F one divide by F two, मतलब कि D, D two divide by D one, ठीक। इसी को कहते हैं मैकेनिकल एडवांटेज। अच्छा, अगर एम ए की वैल्यू वन से ग्रेटर देन है, M A greater than one है, तो इसका मतलब जो एफ है एफ वन वो ग्रेटर देन है एफ टू से, और ये हो गया तो ठीक है। और हमेशा जब भी लोड उठाते हैं तो छोटा जो आर्म होती है वहां पे लोड रखते हैं, ना कि बड़े वाले की, फिर तो हमको और ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। तो ये छोटी आर्म होती है वहां पे लोड रखते हैं, और हम जो एफर्ट अप्लाई करते हैं वो जिसकी लेंथ ज्यादा होती है उधर से अप्लाई करते हैं, ठीक है, तभी तो हमको मैकेनिकल एडवांटेज मिलेगा। तो ये तो था टॉपिक। अब आते हैं सेंटर ऑफ ग्रेविटी। देखो बच्चों, सेंटर ऑफ ग्रेविटी ये क्या होती है? ये किसी भी बॉडी के अंदर वो पॉइंट होता है जहाँ पे हम मान के चलते हैं कि इसका सभी सारा का सारा वेट यहाँ पे लाई करता है, मतलब उस पॉइंट से हम इस बॉडी को बैलेंस कर सकते हैं। मान लेते हैं ये वही बॉडी है। अब हम क्या करेंगे, अपनी पेंसिल लेंगे, वैसे ये बॉडी जो छोटी सी बॉडी है इसका एक पॉइंट हमने ढूंढ लिया यहाँ पे। हम अपनी पेंसिल को यहाँ पे थोड़ा सा अंदर की तरफ इसमें लगाएंगे और फिर क्या होगा, अब देखते हैं कि बैलेंस होती है कि नहीं, ठीक। ये पॉइंट जो है ये सारा का सारा वेट नीचे की तरफ लाएगा। अब यहाँ पे एक पार्टिकल है, मान लेते हैं एक पार्टिकल इधर है, ये है हमारा एम वन, तो इसका वेट लगेगा एम वन जी नीचे की तरफ, इसका वेट मान लेते हैं एम टू जी नीचे की तरफ, ये पार्टिकल हो गया एम टू, ठीक। इधर से रिएक्शन जाएगी ऊपर की तरफ। अब इस पे जो लगने वाला torque है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी इस पॉइंट के ऊपर क्या खास बात है, जो इसकी वजह से torque लग रहा है, इसकी वजह से, ठीक, और जो इसकी वजह से torque लग रहा है वो बैलेंस होना चाहिए। ये ऑब्जेक्ट किधर की तरफ भी झुका हुआ नहीं होना चाहिए, बिल्कुल स्टेबल होना चाहिए, तभी तो जाके हम कह सकते हैं ये पॉइंट जो है बैलेंस करता है। जैसे एक तराजू होती है जो बैलेंस कर लेती है, ये उसी टाइप से है, जैसे वो होता है ना बैलेंसर होता है, उसी टाइप से। तो वैसे देखा गया है कि जो सेंटर ऑफ मास होता है, centre of mass lies on centre of gravity, या उल्टा कह सकते हो centre of gravity lies on centre of mass, ठीक है। इस स्टेटमेंट को छोड़ो, ये ठीक है, इस स्टेटमेंट को मत कहना, वो एक ही बात है वैसे तो। सेंटर ऑफ ग्रेविटी और सेंटर ऑफ मास एक ही जगह लाई करते हैं जब तक कि जी की वैल्यू कांस्टेंट रहती है। अगर जी बदल जाएगा तो फिर हो सकता है वैल्यू बदल जाए। अब सेंटर ऑफ ग्रेविटी हम नॉर्मल वैसे भी निकाल सकते हैं, कैसे, मान लेते हैं हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है, ये वाला ऑब्जेक्ट है, ये इस टाइप का ऑब्जेक्ट है। अब हमने इसमें तीन पॉइंट बनाए हैं, ए, बी और सी। हम क्या करेंगे, हर बार उस पॉइंट से लेके इसको हम एक धा-, धागे से बांध के लटका देंगे। मान लेते पहले हमने ए से लटकाया एक धागे से, तो हम इस लाइन को थोड़ा आगे की तरफ ड्रॉ करेंगे, बिल्कुल इसी लाइन को। जब हमने इसे बी से पकड़ के लटकाया तो लाइन बनेगी कुछ ऐसे, ठीक, सी से लटकाएंगे तो मान लेते लाइन बनी है ऐसे, जिस पॉइंट पे भी ये लाइन कट करेगी वही सेंटर ऑफ ग्रेविटी इसका होगा। मतलब कि अलग अलग पॉइंट से पकड़ के उसको लटकाएंगे। लटकाने से क्या होगा, इसी धागे के हम आगे की तरफ लाइन को ड्रॉ करेंगे, जहां पे भी ये तीनों लाइनें क्रॉस करेगी, तीन ले लो लाइनें, चार ले सकते हैं, जहां पे भी लाइनें क्रॉस करेंगी वहीं पे इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी लाई करेगी। ऐसे भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो centre of gravity, centre of mass दोनों एक ही पॉइंट पे लाई करते हैं, ठीक। वैसा मेथड क्या है ये वाला, और कैलकुलेशन करना है तो कैलकुलेशन भी निकाल सकते हैं, पर कैलकुलेशन हम तीन या चार मासों की कर सकते हैं, ज़्यादा मास होंगे छोटे छोटे तो उनकी कैलकुलेशन फिर मुश्किल हो जाती है, ठीक है। तो ये रहा सेंटर ऑफ ग्रेविटी का कंसेप्ट। देखो बच्चों, अब इक्वेशन ऑफ rotational motion, पहले लीनियर की बात करते हैं। लीनियर में हम क्या पढ़ते थे, एक हमारी गाड़ी है जो यू स्पीड से जा रही है, हमने इसको एक्सेलरेशन दिया तो स्पीड बदल के हो गई वी, और एस डिस्टेंस इसने कवर किया यू से वी तक जाने में टी टाइम के अंदर। तो हमने तीन इक्वेशन यहाँ पे लिखी थी। पहली इक्वेशन क्या बताती है, v equal to U plus A T, मतलब जो फाइनल वेलोसिटी है वो initial velocity plus acceleration multiply time. दूसरा था हमारा s equal to U T plus one by two A T square, और तीसरा फॉर्मूला था v square minus U square equal to two A S. अब वही बात आते हैं रोटेशनल में। रोटेशनल में एक बॉडी जो है वो सर्कुलर पाथ के अंदर रोटेट कर रही है। इनिशियल स्पीड कितना है, अब हमको क्या करना है, यू को बदल देना है ओमेगा नॉट से, वी को बदल देना है ओमेगा से, टाइम तो टाइम रहेगा, एस को बदल देना है थीटा से, और ए को बदल देना है अल्फा से। तो हमारी जो तीनों स्ट्रक्चर, तीनों इक्वेशन है क्या बन जाएगी, omega equal to omega naught plus alpha T. दूसरी बनेगी हमारी theta equal to omega naught T plus one by two alpha T square, और थर्ड बनेगी omega square minus omega naught square equal to two alpha theta. ये तीन इक्वेशन बनेगी हमारी रोटेशनल की। इसके ऊपर क्वेश्चन हम करेंगे, ठीक है। तो बस हमको चेंज कर देना है, बाकी इक्वेशन का जो देखने में एक ही जैसी लगेगी। अब बढ़ते हैं आगे। देखो बच्चों, एक ऑब्जेक्ट जो है घूम रहा है, और घूमने की वजह से जो इसके अंदर एनर्जी होती है उसी को काइनेटिक एनर्जी ऑफ रोटेशन हम कहते हैं, ठीक है। जो एनर्जी पजेस करता है ये अपने घूमने की वजह से, रोटेशन की वजह से। मैंने यहाँ पे तीन पार्टिकल लिए, M one, M two, M three. R one distance पे है, आर टू पे है, आर थ्री पे है। इसकी जो लीनियर वेलोसिटी है V one, V two, V three है। अब हमें क्या करना है कि एक एक पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी देखनी है। जैसे पहला पार्टिकल मैं लिखूं यहाँ पे, तो काइनेटिक एनर्जी कितना होगी पहले पार्टिकल की, one by two M one V one square, ठीक। दूसरे पार्टिकल की अगर बात करूं तो one by two M V two square, ठीक है। वहीं तीसरे पार्टिकल की होगी one by two M three V three square, ठीक है। अब मैं यहाँ पे वैल्यूज रख देता हूँ। वी वन हमें पता है क्या होता है, R one omega, V two क्या होता है, आर टू ओमेगा, और वी थ्री क्या होता है, आर थ्री ओमेगा। हमें ये पता है कि जब एक ऑब्जेक्ट घूमता है तो उसके सारे पार्टिकल की angular velocity सेम रहती है, ठीक। ये वैल्यू उठा के यहाँ रख देते हैं, तो पहले पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी one by two M one V one, मतलब स्क्वायर करना पड़ेगा तो R one square omega square O. Second particle की निकालूंगा के टू, तो ये हो जाएगा one by two M two R two square omega square. Third particle की निकालूंगा तो one by two M three R three square omega square. अब सबको ऐड कर देता हूँ टोटल काइनेटिक एनर्जी निकालने के लिए, ठीक है। सबको ऐड करूंगा तो देखो वन बाय टू सबके पास है और ओमेगा स्क्वायर सबके पास है, तो इसको बाहर ही ले लेता हूँ। अंदर मिलेगा मुझको M one R one square, M two R two square, M three R three square. अगर मैं इसको एन तक ले, ले जाना चाहूँ तो एन तक भी ले जा सकता हूँ, ठीक है। तो जनरल फॉर्मूला ही हमारा बन जाएगा। अच्छा देखो, ये जो टर्म है M one R one square, M two R two square, M three R three square, इन सब टर्म की जगह मैं एक सिंबल यूज करता हूं आई, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी one by two omega square I, या इसको मैं सही करके लिखूंगा तो काइनेटिक एनर्जी को मैं लिख सकता हूं one by two I omega square, ठीक है। अब इसको कंपेयर करके देखो, जो लीनियर वेलोसिटी होती है one by two M V square, तो इसका मतलब ये तो ठीक है, ये angular velocity है, ये लीनियर वेलोसिटी है, ये इनर्शिया है मतलब मास है, ये क्या है, ये Moment of inertia होना चाहिए। अगर ये इनर्शिया है तो Moment of inertia होना चाहिए, क्योंकि ये अगर लीनियर वेलोसिटी है तो angular velocity है, तो कहीं ना कहीं जो एम है वो रिलेशन रखता है आई के साथ, ठीक है। अब हम आई के बारे में पढ़ना है क्या होता है, बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। तो जो आई हमारा है, आई को कहते हैं Moment of inertia, ठीक है, और इसको लिखा जा सकता है मास इनटू डिस्टेंस का होल स्क्वायर। इसकी एसआई यूनिट क्या बनेगी, किलोग्राम, डिस्टेंस की होती है मीटर स्क्वायर, ठीक है। अब इसकी कुछ सिग्निफिकेंस देखते हैं। देखो बच्चों, सिग्निफिकेंस क्या आएगी इसकी। Moment of inertia क्या होता है, जैसे एक एग्जांपल से समझते हैं। जैसे हमारे पास एक ऑब्जेक्ट था, ठीक, अब इसका मास एम हो गया। अब ये अपने आप ना तो चलता है ना अपने आप ही रुकेगा। अगर ये चलना शुरू कर देगा तो अपने आप रुकेगा भी नहीं, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर क्या है, इनर्शिया, और इस इनर्शिया की वजह से ही ये अपने अंदर होने वाले चेंज को अपोज करता है। तो हमको फोर्स लगाना पड़ेगा इसको चलाने के लिए, ठीक है। ये तो हो गया लीनियर, सीधी रेखा में एक स्ट्रेट लाइन में चलाने के लिए। अगर मान लेते हैं मैं इसी चीज को ऐसे बदलूं कि मैं एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा हुआ है, बंधा हुआ है इस एक्सिस से, इस आर के थ्रू। अगर इसको रोटेट कराना है, इसको घुमाना है हमको, इसको घुमाना है एक सर्कुलर पाथ में, तो अपने आप तो ना घूमेगा, और अगर घूम रहा है तो अपने आप रुकेगा भी नहीं। तो इसको घुमाने के लिए हमको क्या लगाना पड़ेगा, torque. तो मतलब कि ये जो है अपने आप जिसको घुमाने के लिए हमको लगाना पड़ेगा torque. तो जो एफर्ट हमको लगाना पड़ेगा वो ही होता है यहाँ पे Moment of inertia, वो लगाना पड़ता है Moment of inertia की वजह से, ठीक है। तो जैसे मान लेते हैं इसका ऑब्जेक्ट का मास हो गया एम, तो इस पॉइंट पे इसका इनर्शिया कितना आ जाएगा, एम आर स्क्वायर, ठीक है। तो ये इनर्शिया ही होता है, पर रोटेशनल इनर्शिया है, ठीक है, कि एक ऑब्जेक्ट को घुमाने के लिए कितना एफर्ट करना पड़ेगा। जैसे चलाने के लिए एक सीधी रेखा में चलाने के लिए स्ट्रेट लाइन में फोर्स लगाना पड़ता है, उसी तरह किसी ऑब्जेक्ट को घुमाने के लिए torque लगाना पड़ता है, और इसलिए लगाना पड़ता है क्योंकि उसका एक Moment of inertia होता है। एग्जाम्पल के लिए मानो जैसे कि एक ऑब्जेक्ट है यहाँ पे रखा हुआ है, एक किलोग्राम का है ये, और ये वन मीटर की डिस्टेंस पे रखा हुआ है, ठीक। तो अगर हम इस, इसका Moment of inertia अगर हम निकालें तो ये हो जाएगा one into one square M R square, तो ये हो जाएगा वन किलोग्राम मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे तो सिर्फ मास इनर्शिया जो, जो है वो मास पे डिपेंड करता है, यहाँ पे इनर्शिया जो Moment of inertia है वो मास और डिस्टेंस दोनों पे डिपेंड करता है, ठीक है। यहाँ पे दो चीजें मिलके ही एम और आर स्क्वायर मिलके ही बनाते हैं Moment of inertia. अब समझो जितना ज्यादा आई वैल्यू ज्यादा होगी उतना ही ज्यादा torque लगाना पड़ेगा उसको रोटेट करने में। सीधी सी बात है, जितना ज्यादा मास होता है उतना ज्यादा फोर्स लगाना पड़ता है, उसी तरह जितना बड़ा मास होता है उतना ज्यादा torque लगाना पड़ता है। इसके कुछ केस समझते हैं। देखो बच्चों, मैंने चार केस लगाए हैं यहाँ पे, पहले इन दोनों पे फोकस करते हैं। इसको हमको रोटेट कराना है इस तरफ, ठीक है, torque लगाना पड़ेगा। मान लेते हैं ये टी वन लगेगा इसमें और इसमें torque लगेगा टी टू। पहले हम इसका Moment of inertia देखते हैं। आई वन कितना आएगा, M one R one square, मतलब एक किलोग्राम है और एक मीटर की डिस्टेंस है, तो कितना हो जाएगा ये one kilogram metre square. I two निकालेंगे, तो मास कितना है वन और डिस्टेंस कितना है टू का स्क्वायर, मतलब कि फोर किलोग्राम मीटर स्क्वायर। इसका जो torque है और इसके torque का क्या रिलेशन आएगा, देखो इसका इनर्शिया कम है तो इसका torque होगा कम, इसका torque होगा ज्यादा। मतलब इसको रोटेट करने के लिए अगर सेम angular velocity से दोनों को रोटेट करना है तो इसके अंदर चार गुना ज्यादा torque लगाना पड़ेगा इसके कंपैरेटिवली, ठीक है, क्योंकि इसका इनर्शिया चार गुना ज्यादा है। उसी तरह यहाँ पे देखते हैं, अगर हम डिस्टेंस को सेम रखें और मास को बढ़ा दें, इसका इनर्शिया कितना आएगा एम आर स्क्वायर, मतलब कि ये तो मास कितना एक किलोग्राम और एक, ये हो जाएगा वन किलोग्राम मीटर स्क्वायर। उसी तरह यहाँ पे आई टू निकालेंगे, ठीक है, तो मास कितना है टू किलोग्राम वन स्क्वायर, तो ये आ जाएगा टू किलोग्राम मीटर स्क्वायर। देखो सेम एंगुलर स्पीड देने के लिए इसको हमें ज्यादा डबल लगाना पड़ेगा torque, तो जो टी वन है, ठीक है, ये कम होगा टी टू से, जहां पर सेकंड केस में torque ज्यादा लगाना पड़ेगा। तो कहने का मतलब ये है इनर्शिया डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है मास के और आर स्क्वायर के। मतलब किसी ऑब्जेक्ट का अगर मास बढ़ा दोगे तो इनर्शिया भी बढ़ जाएगा, किसी ऑब्जेक्ट का आर बढ़ा दोगे तब भी इनर्शिया बढ़ जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखना। देखो बच्चों सीधी सी बात है, ऑब्जेक्ट जितना जो मास है वो अगर एक्सिस से ज्यादा दूर होगा, अगर मास ज्यादा फैला हुआ है तो उसको घुमाने में ज्यादा एफर्ट लगाना पड़ता है। अगर मास कम जगह में है तो उसको घुमाया जा सकता है आराम से, क्योंकि उसका Moment of inertia कम होता है। और अगर मास बहुत दूर दूर फैला हुआ है तो torque लगाना पड़ेगा ज्यादा, क्योंकि जब ज्यादा दूर तक के मास को आप घुमाओगे तो एनर्जी जो ट्रांसफर होगी वहां से लेके एक्सिस तक, एनर्जी जब ट्रांसफर होती है तो दूरी के साथ कम हो जाती है। अगर मास ज्यादा फैला फैला है, ज्यादा दूर तक है, तो एनर्जी भी सेम अमाउंट ऑफ इफेक्ट देने के लिए ज्यादा एनर्जी लगानी पड़ती है, ठीक है। जैसे समझो ये डिस्टेंस कितना है वन मीटर और ये टू मीटर, हम torque लगा रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे जो torque लगा रहे हैं उससे आगे मान लेते हैं ओमेगा। यहाँ पे जो torque लगाएंगे, यहाँ पर torque ज्यादा लगाना पड़ेगा सेम वेलोसिटी देने के लिए, क्योंकि यहाँ से जो हम एनर्जी, यहाँ पे जो फोर्स लगा रहे हैं वो यहाँ तक जाने में कम हो जाता है, ठीक है, क्योंकि दूरी के साथ एनर्जी क्या होती है, पार्टिकल के थ्रू तो एनर्जी हम ट्रांसफर कर रहे हैं, और जब भी एनर्जी किसी पार्टिकल के थ्रू जाती है तो वो धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाती है। तो मास जितना फैला होगा, जितना दूर होगा, उतना ज्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा सेम इफेक्ट को पाने के लिए। इसलिए कहते हैं इनर्शिया जिस बॉडी का ज्यादा है उसको रोटेट करने में ज्यादा torque लगाना पड़ेगा। इसके कुछ एग्जाम्पल हम अभी थोड़ी देर में देखते हैं। देखो बच्चों पढ़ते हैं Radius of gyration, जिसको के से डिनोट करते हैं, कैपिटल के से।
आर भी ले सकते हो, इसका बस कंसेप्ट समझो होता क्या है। ये एक बॉडी है जो स्मॉल मास से मिलके बनी हुई है, छोटे छोटे मासेस से मिलके बनी हुई है। हमने सभी पार्टिकल का मास जो है एम ले लिया है। इनकी axis of rotation R one, R two, R three और आर वन है, ठीक है। ये एक्सिस ऑफ रोटेशन हो गई। ये एक्सिस से कितना कितना दूर है, R one, R two, R three, R four, N तक हम ले लेते हैं। मतलब कि मैंने अभी तो चार पार्टिकल दिखाए हैं, एन पार्टिकल तक ले लेते हैं। अब हमें क्या करना है, इस पूरी जो ये बॉडी है या इसको पूरे को बदल देना है इस फॉर्म में कि अगर हम इस टोटल मास को, जितना भी इसका मास है उसको अगर एक ही पॉइंट में ले आए तो वो पॉइंट हमको कितना दूर रखना पड़ेगा एक्सिस से कि सेम इनर्शिया हमको मिले। जितना इनर्शिया इसका है उतना ही इनर्शिया इसका हमको मिलना चाहिए। मतलब I one और आई टू सेम होना चाहिए, ठीक है। जैसे बहुत सारे कंसेप्ट में हम करते हैं, रेजिस्टेंस वाले में भी करते थे टेंथ क्लास में, सारे रेजिस्टेंस को मिला के हमको एक इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बनाना होता था। उसी तरह हमको सेम यहाँ पे कंसेप्ट लगाना है कि सारे मास को अगर हम एक पॉइंट में मान लें तो इस मास को इस एक्सिस से कितना दूर रखें कि हमको सेम Moment of inertia मिले दोनों तरफ से, ठीक। पहले इसका Moment of inertia कैलकुलेट करते हैं। I one ये क्या हो जाएगा, एम, देखो एम कॉमन ले लेंगे यहाँ पे, ठीक, क्योंकि एम सबके पास है। और Moment of inertia क्या होता है, R one square R two square, ऐसे करते करते हम एन तक चले जाएंगे। अब हम एक काम करते हैं, एन से डिवाइड करते हैं और एन से ही यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो एक पार्टिकल का मास एम है और एन पार्टिकल है, तो टोटल मास कितना हो गया, एम, ठीक है। ये टोटल मास है, ये एन नंबर ऑफ पार्टिकल और ये एक पार्टिकल का मास। तो यहाँ पे आ जाएगा R one square R two square dash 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 R N square divide by N. अब इस केस में Moment of inertia आएगा एम के स्क्वायर, दोनों को हमको इक्वल रखना है, सेम इंपैक्ट चाहिए, तो M R one square R two square R N square divide by N, यहाँ पे आ जाएगा एम के स्क्वायर, मास से मास कट, इधर अंडर रूट लगाएंगे तो के की वैल्यू आ जाएगी under root R one square R two square R N square divide by N. तो ये आ गया हमारा Radius of gyration, तो के हो गई हमारी Radius of gyration, ठीक है। इसके ऊपर एक क्वेश्चन करते हैं। देखो बच्चों, हमारे पास इस केस में तीन मासिस है, एक किलोग्राम, दो किलोग्राम, तीन किलोग्राम। अच्छा एक काम करते हैं, सेम ही ले लेते हैं मास, ठीक है, हमने सेम ही लेते ना अभी, वन किलोग्राम ले लेते हैं, ठीक है। और ये तीन किलोग्राम हो गया तो तीन किलोग्राम ही मान, सिंपल करनी। ये मास एक मीटर की डिस्टेंस पे, ये दो मीटर की, ये तीन मीटर की, ठीक। अब अगर हम तीनों मास को तीन किलोग्राम को कितना दूर रखें कि सेम Moment of inertia हमको मिले, ठीक है। तो के की वैल्यू निकाल ली है, तो के की वैल्यू अभी हमने क्या निकाली थी, मास से मतलब नहीं है हमको यहाँ पे, हमें सिर्फ चाहिए आर। तो इन तीनों का स्क्वायर करो, one square, three square, two square, और डिवाइड करो कितने पार्टिकल सही है। नीचे एन आता है ना, तो तीन पार्टिकल है, तो के की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे वन नौ और एक दस, ये, ठीक है। इसको सोल्व करोगे तो ये आ जाएगा हमारा आंसर। तो हमारी Radius of gyration आ गई under root fourteen divide by three, ठीक है। इसको सोल्व करके आएगा, ठीक है। तो इसको जो भी सोल्व करके वैल्यू आएगी, हमें इतना ही डिस्टेंस पे तीन किलोग्राम मास रखना है ताकि सेम Moment of inertia हमको मिल सके। अब हम angular momentum and moment of inertia, इनमें क्या रिलेशन होता है वो देखते हैं। देखो बच्चों, हम, हमने फिर वही ले लिया है, एक ऑब्जेक्ट है जो घूम रहा है, अलग अलग पार्टिकल है, मास हमने अब की बार अलग अलग ले लिया, M one, M two, M three, अलग अलग डिस्टेंसेस पे है वो। सबसे पहले देखते हैं वी वन। अगर हमको लीनियर वेलोसिटी निकालनी है एम वन, ये लीनियर इधर होगी, इसकी इधर होगी, इसकी इधर होगी, तो वी वन क्या होता है R one omega, V two हो जाएगी आर टू ओमेगा और वी थ्री हो जाएगी आर थ्री ओमेगा। ऐसे करते करते हम एन पार्टिकल तक जा सकते हैं। दूसरी बात, मोमेंटम क्या होता है एम वन वी वन, मतलब कि पहले पार्टिकल का मोमेंटम आ जाएगा M one R one omega, उसी तरह दूसरे पार्टिकल का आ जाएगा M one R two omega, तीसरे पार्टिकल का आ जाएगा एम, एक सेकंड को, M two, M three R three omega. ऐसे करते करते हम एन तक जा सकते हैं। फिर हमको क्या करना है, हमको चाहिए angular momentum. Angular momentum क्या होता है, ये होता है पी मल्टीप्लाई आर। तो अगर फर्स्ट पार्टिकल का angular momentum निकालेंगे तो इसमें आर की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, तो ये हो जाएगा M one R one square omega. Second particle का हो जाएगा M two R two square omega. Third particle का हो जाएगा M three R three square omega. आगे तक जा सकते हैं। तो टोटल मोमेंटम कितना हो गया, L one plus L two plus L three L N तक जा सकते हैं। सबको ऐड करो, सबके पास ओमेगा है तो ओमेगा को रखो बाहर, यहाँ जाएगा M one R one square, M two R two square, M N R N square, ठीक है। इसी क्वांटिटी को हमने क्या पढ़ा था, आई, तो ओमेगा आई, ठीक है। तो इसका मतलब हमको क्या मिला यहाँ से, जो angularmomentum होता है आई ओमेगा होता है। इसको कंपेयर करोगे linear momentum से, वो क्या होता था, मास इंटू वेलोसिटी, क्योंकि एंगुलर में v बदल जाता है w से, तो मास बदल गया इनर्शिया से, ठीक है। तो angularmomentum होता है आई ओमेगा। अब बात करते हैं torque की। देखो बच्चों, torque क्या होता है, सबसे पहले हमको एक्सेलरेशन दिखाना है। लीनियर एक्सेलरेशन पहले पार्टिकल पे कितना होगा, अल्फा आर, ठीक है। दूसरे पार्टिकल पे कितना होगा, अल्फा आर टू, तीसरे पार्टिकल पे कितना होगा, अल्फा आर थ्री, एन तक जा सकते हैं।
पहले पार्टिकल पे फिर फोर्स लगेगा, वो होता है एम वन ए वन, ठीक है, मतलब कि M one R one alpha. दूसरे पार्टिकल पे फोर्स लगेगा M two R two alpha. तीसरे पार्टिकल पे फोर्स लगेगा M three R three alpha, N तक जा सकते हैं। torque क्या होता है? torque होता है फोर्स मल्टीप्लाई डिस्टेंस। तो फर्स्ट पार्टिकल पे torque कितना लगेगा? एम वन, अच्छा एक आर की और मल्टीप्लाई करेंगे तो स्क्वायर अल्फा। सेकंड पे लगेगा M two R two square alpha, क्योंकि पहले से एक आर है और एक आर और मल्टीप्लाई करेंगे तो स्क्वायर हो जाएगा। थर्ड पार्टिकल पे कितना लगेगा? M three R three square alpha, N तक जा सकते हैं। सबको ऐड कर देते हैं तो टोटल मोमेंट torque कितना हो जाएगा? T one T two T N, ठीक है। तो टोटल torque हो गया हमारा, अल्फा को बाहर ले लेते हैं, M one R one square, M two R two square, M N R N square. तो इसकी वैल्यू आई होती है तो अल्फा आई, तो जिसको लिखा जा सकता है torque equal to I alpha. और लीनियर की बात करें तो torque क्या, फोर्स क्या होता है? Mass into acceleration, acceleration A, तो एक्सेलरेशन ये लीनियर एक्सेलरेशन, ये एंगुलर एक्सेलरेशन, ये इनर्शिया, ये Moment of inertia, ठीक है। तो ये फॉर्मूला भी हमारा ठीक आ रहा है। torque होता है आई अल्फा। फिर दूसरी बात देखो, अभी हमने क्या निकाला था? एल इक्वल टू निकाला था आई ओमेगा। अगर मैं एक काम करूं, मैं इसको डिफरेंशिएट करूं तो आई तो कांस्टेंट रहेगा, D W divide by D T, तो ये क्या हो जाता है? एंगुलर एक्सेलरेशन, तो अल्फा, और ये तो वैल्यू हमारे torque की लिख ली है, तो मतलब torque जो होता है चेंज इन angularmomentum, ये वही तो फॉर्मूला है जैसे फोर्स क्या होता है? Change in linear momentum. Same relation इसी टाइप का यहाँ पे है, ठीक। अब इसकी कुछ और इंपॉर्टेंट बात देखते हैं। देखो बच्चों, काफी कंसेप्ट जो है ये काफी इंपॉर्टेंट है। Principle of conservation of angular momentum, ये linear momentum के जैसा ही है। अगर किसी बॉडी के ऊपर जो external torque है वो जीरो है, ठीक है, अगर उस पर जो torque लगा हुआ है नो external torque, body के ऊपर कोई भी torque नहीं लगता, तो उसका जो टोटल angularmomentum होता है वो कांस्टेंट बना रहता है। इसका मतलब अभी हमने पढ़ा था ना, मतलब कि total equal to D L total, सारे पार्टिकल का मिला के डी टी। अगर ये जीरो हो जाता है तो इसका मतलब जो angularmomentum है टोटल वो क्या रहेगा? कांस्टेंट, ठीक है। मतलब कि एल क्या होता है? आई ओमेगा, तो मतलब कि I one omega one equal to I two omega two. इसका क्या मतलब होता है? आई इनवर्स रिलेशन रखता है डब्ल्यू से। अगर कोई भी बॉडी के ऊपर external torque नहीं लग रहा है और अगर इन दोनों में से कुछ भी चेंज होता है तो दूसरा अपने आप को उसी प्रपोर्शन में बदल लेगा, विपरीत डायरेक्शन में। जैसे अगर ओमेगा इनर्शिया की वैल्यू कम होती है तो उसी प्रपोर्शन में ओमेगा बढ़ जाएगा। अगर यहाँ पे इनर्शिया की वैल्यू बढ़ जाती है तो ओमेगा उसी प्रपोर्शन में कम हो जाता है, ठीक है, ताकि ओवरऑल जो वैल्यू है वो कांस्टेंट रहे। इसका क्या एग्जाम्पल है? इसका एक एग्जाम्पल तो है हमारी अर्थ। मान लेते हैं जो हमारी अर्थ है वो एक इलिप्टिकल ऑर्बिट में होती है और यहाँ पे उसके होता है सन, ठीक है। और मान लेते हैं यहाँ पे हमारी जो अर्थ है वो यहाँ पे है। अब मान लेते हैं कि अर्थ यहाँ पे थी, ठीक, अर्थ हमारी इस डायरेक्शन में मूव कर रही है, ठीक। अब जब अर्थ यहाँ पे आ जाती है और फिर यहाँ पे आ जाती है तो इस वाले एरिया को देखो, ठीक है। अब इस केस में देखो यहाँ पे आर की वैल्यू ग्रेटर देन है, यहाँ पे आर की वैल्यू छोटी है, ठीक है। यहाँ पे इस पॉइंट पे इनर्शिया क्या है ज्यादा, इस पॉइंट पे अर्थ का इनर्शिया क्या है कम। यहाँ पे इनर्शिया कम है क्योंकि देखो सन और अर्थ के बीच में बाहर से कोई भी फोर्स नहीं लगता, सारा फोर्स इसका इंटरनल ग्रेविटेशनल फोर्स है, इन दोनों के बीच का फोर्स, तीसरा कोई फोर्स यहाँ पे नहीं लग रहा है फिलहाल मान लेते हैं। तो क्योंकि अर्थ अभी यहाँ पे काफी दूर है और सन के ग्रेविटेशनल फोर्स से ये अर्थ घूम रही है। अब यहाँ पे इनर्शिया ज्यादा है तो, और क्योंकि angularmomentum जीरो होना चाहिए क्योंकि यहाँ पे नेट जो torque है, torque अप्लाई नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे जो वैल्यू है वो कम हो जाएगी। मतलब अर्थ जब दूर होती है तो कम कम स्पीड से घूमती है, उसकी एंगुलर स्पीड कम होती है, ठीक, सेम टाइम की बात करें तो, ठीक है। दूसरा, अगर ये पास होगी अर्थ, यहाँ पे ये कम हो जाएगी तो ओमेगा की वैल्यू बढ़ जाएगी। इस पोर्शन में अर्थ जल्दी जल्दी मूव करती है, इस पोर्शन में अर्थ जो है वो आराम आराम से मूव करती है, ठीक है। यहाँ पे वेलोसिटी कम होती है, यहाँ पे ज्यादा होती है। अब दूसरी बात देखो, जितना एरिया इसने कवर किया है, ये दोनों एरिया क्या बताते हैं, angularmomentum को तो बताते हैं दोनों एरिया, तो ये दोनों भी angularmomentum सेम ही रहेंगे। जितना एरिया इसने इस पॉइंट से इस पॉइंट तक आने में खर्च किया है, मान लेते सेम टाइम टी में, और टी टाइम में यहाँ से यहाँ तक आ गई है, तो ये एरिया दोनों इक्वल आएंगे, क्योंकि जो एरिया कवर किया जाता है वो angularmomentum बताता है। कोई भी बॉडी जब एंगुलर मोशन में होती है तो जो भी एरिया वो कवर करती है वो angularmomentum होता है। तो इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट के बीच में जो भी उसने टी टाइम के अंदर एरिया कवर किया है वो इक्वल होगा इस एरिया के। फर्क क्या आ जाएगा, यहाँ पे इनर्शिया बढ़ा है तो वेलोसिटी कम हो गई, यहाँ पे इनर्शिया कम हो गया तो वेलोसिटी ज्यादा हो गई। इनर्शिया क्यों कम हुआ? डिस्टेंस की वजह से, क्योंकि यहाँ पे अर्थ जो है ज्यादा डिस्टेंस पे है, यहाँ पे कम डिस्टेंस पे है, ठीक है। दूसरा आपने एक और एग्जांपल बताता हूँ। देखो बच्चों, एक कोई पर्सन है, सर्कस में होता है ना, ये घूमने वाला एक प्लेट है जो घूम रही है। अगर ये पर्सन अपने सारे हाथ खोल के और वेट लेके खड़ा होता है तो इसका Moment of inertia मान लेते हैं आई वन है। अगर ये अपने हाथ अंदर कर लेता है तो Moment of inertia बदल जाता है आई टू, क्योंकि अभी तो इसकी बॉडी जो है फैली हुई थी, अब इसकी बॉडी जो है अंदर की तरफ कंसंट्रेट हो गई। देखो बॉडी जब फैली होती है तो मतलब मास दूर दूर है, और ये इनर्शिया जो है वो ग्रेटर देन है आई टू से, क्योंकि यहाँ पे सारा जो मास है वो पास पास है, तो पास पास मास होता है तो इनर्शिया कम होता है, मास ज्यादा दूर दूर है तो इनर्शिया ज्यादा है। इस केस में इसकी जो एंगुलर स्पीड हो जाएगी वो कम होगी इसकी स्पीड से, ये स्पीड कम है ये ज्यादा है। अगर वो अपने पूरे हाथ खोल के इसके ऊपर घूमेगा तो आराम आराम से घूमेगा, हाथों को अंदर कर लेगा तो उसकी स्पीड बढ़ जाएगी, क्योंकि यहाँ पे बाहर से कोई भी फोर्स नहीं लग रहा है, ठीक है। तो angularmomentum जो है यहाँ पे वो कांस्टेंट बना रहेगा। angularmomentum को कांस्टेंट बनाने के लिए ये दोनों आपस में एक दूसरे को एडजस्ट करेंगे। आई की वैल्यू बढ़ेगी तो ये कम हो जाएगी, आई की वैल्यू कम हो गई तो ये उसी प्रपोर्शन में बढ़ जाती है। ये आपने बहुत सारी वीडियो में देखा होगा, टीचर एक्सपेरिमेंट को करके भी दिखाते हैं, ठीक है। देखो दोस्तों, Moment of inertia कैलकुलेट करने के लिए दो थ्योरम हमारे पास है। पहली क्या है, थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस, मतलब ये ऑब्जेक्ट है अपनी एक्सिस पे रोटेशन में है, ठीक है। तो जो उसकी वैल्यू होगी, अगर हम इस एक्सिस को यहाँ पे शिफ्ट कर दे थोड़ा, इससे इसी के पैरेलल इस लेफ्ट में या राइट में इसको शिफ्ट कर दे, तब Moment of inertia कितना आएगा वो हमको कैलकुलेट करना है। देखो अगर इसका Moment of inertia इसी के एक्सिस पे के एल, के एल एस के एक्सिस पे अगर हम इसको शिफ्ट करते हैं यहाँ पे, तो जो Moment of inertia ये आएगा ए बी के अक्रॉस, जो सेंटर पे है मतलब सेंटर जो इसके खुद के एक्सिस पे है वो तो है ही, प्लस अब जो ये टोटल मास है ये कितना दूर है इस एक्सिस से, एच पे, तो एम एच स्क्वायर, तो ये आएगा अब इसका टोटल Moment of inertia, ठीक है। तो जो खुद के एक्सिस पे है वो तो है ही, प्लस ये जो टोटल मास है नई एक्सिस से कितना दूर है उसको कर लेना है एम एच स्क्वायर, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मानो, मान लेते हैं इसका खुद का जो इनर्शिया है के एल, वो मान लेते हैं कि टू किलोग्राम मीटर स्क्वायर है, और जो ये बॉडी है इसको मान लेते हैं कि हम ये पांच किलोग्राम की बॉडी है, ठीक है। अब हमें बताओ अगर हम इसको एक मीटर आगे शिफ्ट कर दे, एक मीटर इस तरफ शिफ्ट कर दे, अब इसका जो नया Moment of inertia आएगा कितना आएगा, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, जो इसके खुद के एक्सिस पे है वो तो है ही, प्लस पांच किलोग्राम है और हमको कितना शिफ्ट किया एक, तो टू प्लस फाइव अब आ गई सेवन, ठीक है, किलोग्राम मीटर स्क्वायर। अपने एक्सिस पे इसका इनर्शिया टू था और कितना बढ़ गया, और दो से बढ़ के सात हो गया। तो इस एक्सिस से इसको रोटेशन देना और भी ज्यादा मुश्किल है क्योंकि इनर्शिया बढ़ जाता है, क्योंकि हम इससे दूर चले गए ना मास से, इसीलिए। एक तो गई है, दूसरी आती है परपेंडिकुलर थ्योरम। देखो बच्चे इंपॉर्टेंट है थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस। मतलब एक बॉडी है, अगर हम उसको एक्स एक्सिस मतलब कि इसके अंदर से नहीं जा रही है, इसके ऊपर से जैसे डायगोनली होती है ना उस टाइप से इसको रोटेट करना है हमको इधर से, ठीक है। तो इसका जो Moment of inertia आता है, मान लेते हैं आई एक्स आता है, ठीक। ये हो गया दूसरा डायगोनल। अच्छा ये भी इसके अंदर से नहीं जा रही है, डायगोनली है ये, ठीक है। तो मान लेते हैं इस एक्सिस पे हमको रोटेशन देना है तो ये हो गया आई वाई। अगर हमको तीसरा लेना है कि बिल्कुल इसके अंदर से जाए, ठीक है, उसके अक्रॉस रोटेशन होगा कितना होगा, तो वो हो जाता है I Z equal to I X plus I Y. समझो ये एक पेज है, अगर मैं यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करूं बीच में और उसको इसी के एक्सिस घुमाऊं ऐसे पेज को, ये हो गया ये वाला केस। दूसरा आ गया क्या कि मैं ऐसे लाइन ड्रॉ करूं और उसको ऐसे रोटेशन करूं, ठीक है। तीसरा जो जेड वाला है, मतलब कि अगर मैं एक्सिस को ऐसे इस पेज के अंदर से निकालूं तो ये ऐसे एंटी क्लॉकवाइज घूमने में कितना इसका Moment of inertia आएगा, तो दोनों को ऐड करोगे तो ये टोटल Moment of inertia आ जाएगा, ठीक है। ये होता है परपेंडिकुलर एक्सिस की थ्योरम। अब हम एक सर्कुलर रिंग की Moment of inertia निकालते हैं, ठीक है, इसी थ्योरम का यूज करके। देखो दोस्तों ये एक रिंग है, इसका टोटल मास मान लेते हैं, जो टोटल मास है वो एम है, ठीक है, इसका मास। अब देखो इसकी जो पूरी सरकमफेरेंस कितना आ जाएगी, वो हो जाएगी two pi R. Small section का मास कितना होगा, मतलब कि mass of d x, mass of d x, small element का मास कितना होगा, पहले तो जो टोटल मास है वो divide by two pi R multiply d x, ठीक है। ये स्मॉल सेक्शन का मास आ गया। ये मास कितना दूर रखा है, आर पे। अब हमें यहाँ पे निकालनी है इसकी इनर्शिया। तो जो इनर्शिया होता है वो क्या होता है, मास इंटू जो इस सेक्शन का मास है और कितना दूर है ये, तो मास कितना है M, two pi R d x multiply में हमें लेना है आर स्क्वायर, ठीक है। ये तो होता है, ये टोटल मास हो गया, ये आर हो गया, एम आर स्क्वायर, ये तो होता है इनर्शिया हमारा। अब क्या करना है कि हमको तो इंटीग्रेट करना है पूरी सरकमफेरेंस के लिए, ठीक है। तो इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा हमको टोटल कहां से कहां तक, जीरो से लेके टू पाई आर तक, ठीक है। अब देखो आर भी कांस्टेंट है यहाँ पे, क्योंकि रेडियस थोड़ी बदल रही है रिंग की, सिर्फ डी एक्स बदल रहा है, तो सारी चीजों को बाहर ले लेंगे, इससे एक कट जाएगी, तो आई आ जाएगा हमारा M R two pi डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा, x, zero two pi r. तो इनर्शिया आ जाएगा हमारा m r two pi, x की जगह अपर लिमिट रखेंगे तो two pi r, lower limit रखेंगे तो जीरो ही हो जाएगा, टू पाई से टू पाई कैंसिल, तो आई आ गया एम आर स्क्वायर। तो एक रिंग का Moment of inertia क्या होता है, उसके सेंटर के अक्रॉस एम आर स्क्वायर। दूसरी बात, अगर मैं इसके डायगोनली दूं, देखो बच्चों अभी जो ये वाला Moment of inertia ये था, हमने ये वाला लिया है, ठीक है, ऊपर की तरफ हमने लिया है कि एंटी क्लॉकवाइज ये घूम रही है। अगर मैं इसको डायगोनली घुमाऊं, ये मैंने माना और ये ऐसे घूमेगी, ठीक है, या इसको यहाँ पे रख के ऐसे घुमाऊं, उसकी वैल्यू हमको निकालनी है, Moment of inertia कितना आता है। ये होमोजीनियस स्ट्रक्चर है, तो जितना Moment of inertia इस एक्सिस के अक्रॉस होगा उतना ही इसके अबाउट होगा। तो हम इसको डी मान लेते हैं, इसके अक्रॉस भी आई डी और इसके अक्रॉस भी आई डी, दोनों के इक्वल होता है क्या, आई, जो हमने कैलकुलेट किया था। अभी परपेंडिकुलर एक्सिस से क्या किया था, जो भी दोनों हमारे डायगोनल है उनको ऐड करोगे तो इसके सेंटर के अबाउट आ जाता है। तो टू आई डी, ये वाली वैल्यू कितना है, एम आर स्क्वायर, तो आई डी आ गया M R square divide by two. देखो मतलब समझो, जो एफर्ट यहाँ पे लगाना पड़ेगा इसको घुमाने में, इसके कंपैरेटिवली अगर इसको डायगोनली घुमाओगे तो आधा ही एफर्ट लगाना पड़ेगा, क्योंकि Moment of inertia आधा हो जाता है, ठीक है। अगर हम इस एक्सिस को शिफ्ट कर दे कहीं पे तो हमको कितना Moment of inertia मिलेगा वो देखते हैं। अब देखो बच्चों, ये वही वाली रिंग है, इसके सेंटर पे कितना होता है Moment of inertia, Y Y, ये होता है एम आर स्क्वायर। अगर हम इस एक्सिस को यहाँ पे शिफ्ट करें, यहाँ से इसको देखें कि इसके अक्रॉस Moment of inertia कितना आता है, इसको मान लेता हूं मैं, इसको मान लेता हूं मैं जेड जेड, ठीक है। तो जेड जेड क्या आ जाएगी, बस सिंबल के लिए माना है, या इसको पी क्यू मान लो, अगर कंफ्यूजन हो रही है तो पी क्यू मान लेते हैं, पी क्यू। तो जो इसके खुद के सेंटर पे होती है वो आएगी, प्लस ये टोटल मास कितना दूर है इससे, अगर इसका मास हम यहाँ मान के चले, अगर एम इस टोटल मास यहाँ पे मान के चले तो एम आर स्क्वायर, ये कितनी वैल्यू थी ये, तो M R square plus M R square, तो ये हो जाएगी टू एम आर स्क्वायर, ठीक है। इसका मतलब है जितना एफर्ट आपको सेंटर पे घुमाने पे लगेगा ना, उससे डबल एफर्ट लगेगा अगर इसको हम इस टेंजेंशियल पे घुमाए, ठीक है। अगर हम इस एक्सिस से घुमाए तो ज्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा इसके कंपैरेटिवली जब इसको हम सेंटर से घुमाते हैं। अब आती है बात डायगोनल की। अभी डायगोनल पे क्या आया था हमारा, M R square divide by two, और एक्सिस को हमने यहाँ पे शिफ्ट कर दिया है तो, तो टोटल कितना आ जाएगा, इसको पी क्यू मानो, यह आ जाएगा डायगोनली प्लस ये टोटल मास अगर हम इस रिंग का यहाँ माने तो एम आर स्क्वायर, तो M R square divide by two plus M R square, तो ये हो जाता है three by two M R square. तो पी क्यू एक्सिस के अबाउट इसका Moment of inertia कितना आ गया, three by two M R square. ठीक है, ये तो हो गया सब कुछ, मतलब कि इसका टॉपिक मेनली खत्म। अब कुछ चीज आपको याद रखनी है, ठीक है, वो टेबल कि किस ऑब्जेक्ट का Moment of inertia किस एक्सिस पे कितना होता है। ठीक है, देखो बच्चों, अगर एक रोड है वो अपने सेंटर के अक्रॉस रोटेशन में है तो इसका Moment of inertia कैसे निकालोगे? अगर इसके अक्रॉस है तो इसका Moment of inertia आ जाएगा M L square divide by twelve. उसी तरह डिस्क का लोगे, देखो डिस्क का जो होता है रिंग से आधा होता है, अगर इसके सेंटर के अक्रॉस करोगे तो रिंग का तो एम आर स्क्वायर होता है, इसका इनर्शिया कितना हो जाएगा M R square divide by two. और इसका भी आधा करोगे तो अगर डायमीटर के अक्रॉस लोगे तो Moment of inertia कितना आ जाएगा M R square divide by four, इसका भी आधा। अगर होलो सिलेंडर है तो होलो सिलेंडर का होता है इनर्शिया एम आर स्क्वायर, और अगर सॉलिड सिलेंडर है इसका Moment of inertia क्या होगा, इससे आधा M R square divide by two. देखो सॉलिड चीजों का इनर्शिया कम होता है, समझे, होलो से, तो सॉलिड चीजों को घुमाना ज्यादा आसान है होलो के कंपैरेटिवली। सुनने में थोड़ा अजीब लगेगा पर फॉर्मूले से यही आ रहा है। ठीक है, अब आते हैं होलो स्फीयर से। होलो स्फीयर है तो इसका जो Moment of inertia होगा इसके सेंटर के across two by three M R square, और अगर यही सिलेंडर अगर सॉलिड में है तो two by five M R square. ये तुमको याद रखनी है बच्चों, पेपर में आ सकते हैं। तो इसी के साथ ये चैप्टर हो गया है खत्म। अब मिलते हैं अपने ग्रेविटेशनल वाले चैप्टर में, फिर इसके कुछ क्वेश्चन आंसर भी हमको करने हैं। अगर आपको कोई डाउट वगैरह हो तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस पर आने वाले टाइम में पूरा सिलेबस आपको मिल जाएगा।